Hello guys, welcome back to my channel. I hope you all are doing so good. I am also good. आज मैं लेकर आई हूँ 30 मिनट में बनने वाली थाली जो कोई भी ओकेजन में ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे है चने की सब्ज़ी, सैलेड, रोटी और साथ में स्वीट। यहाँ पे मैंने सबसे पहले चने को ओवरनाइट सोक करने के लिए रख दिया था। यहाँ पे पाँच विसल आने तक हमने चने को सीटी लगा लिया है। यहाँ पे मैंने चार प्याज को चौन कर लिया है रफली और तेल गरम हो गया था। इसमें डाल दिया ज़ीरा। ज़ीरा क्रैकल हो जाएगा तो मैं इसमें डाल दूँगी एक लाल मिर्च। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डाल देना है प्याज। प्याज को भूनना है गोल्डन फ्राई होने तक। तो बस फ्राई हो रहा है। यहाँ पे मैं दो टमाटर, लहसुन और मिर्च को पीस ले रही हूँ। ये हमारा जो प्याज है बहुत अच्छी तरीके से भुन गया है। अभी हम डाल देंगे इसमें टमाटर का पेस्ट। ये देखिए डाल दिया है। अब इसे भूनना है। यहाँ पे एक साइड मैं ड्राई स्पाइसेस कर ले रही हूँ। हल्दी, नमक, जीरा, धनिया पाउडर और काली मिर्च को एक बाउल में रख लिया है मैंने। यहाँ पे हमारा प्या मसाला देखिए कितना अच्छे से भुन गया है, तेल छोड़ना स्टार्ट हो गया है। दो मिनट और भूनेंगे, फिर हम डाल देंगे हमारे जो ड्राई स्पाइसेस हैं वो। सो यहाँ पे तेल छूट गया है, अब हम डाल रहे हैं ड्राई स्पाइसेस और इसे भी भूनेंगे बहुत अच्छे तरीके से जब तक इसमें तेल ना रिलीज़ कर दे। देखिए यहाँ पे तेल रिलीज़ होना स्टार्ट हो गया है। देखिए हमारा मसाला बहुत अच्छा भुन गया है। यहाँ पे जो हमारे चने थे ना, उसे मैं हाथों से ऐसे रफली चौन कर ली हूँ। आप चाहें तो थोड़े से चने को मिक्सर में भी चौन कर सकते हैं, ऐसे ग्रेवी लटपट बनती है। तो अब मैं डाल दूँगी ये जो चने हैं मसाले में और भूनूँगी इसे चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम में। ये देखिए हमारा मसाला भुनना स्टार्ट हो गया है। चने और मसाले साथ में बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब मैं डाल दूँगी इसी स्टेज में पानी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग डालें। मैं लटपटी सब्ज़ी बना रही हूँ, थोड़ा सा पानी डाला है मैंने और इसे मैं ढक करके पकाऊँगी चार से पाँच मिनट के लिए। ये देखिए तेल ऊपर आना चालू हो गया। हमारे चने की सब्ज़ी रेडी है। बहुत ज़्यादा टेस्टी, डिलीशियस और टेम्पटिंग बनी है। आप लोग इस चने की सब्ज़ी को ट्राई ज़रूर करिएगा। इस स्टाइल में चने की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। आप खाएँगे ना तो मज़ा आ जाएगा आपको खाने में। Moving on the next step जो है रोटी। ये देखिए यहाँ पे मैं फुली फुली रोटियाँ बनाना स्टार्ट कर दी थी। हमारी रोटियाँ बन गई हैं। बहुत ही टेस्टी रोटी बनी है। <laughs> रोटी टेस्टी होती है गर्मा गर्म। यहाँ पे सैलेड काट लिया है मैंने। प्याज, खीरा, टमाटर को फाइनली चॉप, नमक और नींबू डाला और मिक्स कर दिया। मिर्च नहीं डाली हूँ क्योंकि बच्चे खाते हैं, इसलिए मैंने सैलेड प्लेन रखा है। सो, हमारी तीस मिनट में बन के रेडी है ये बहुत ही सुपर टेस्टी थाली जिस जिसे ना आप कोई भी ओकेज़न में ट्राई कर सकते हैं या नॉर्मल डेज़ में भी ट्राई कर सकते हैं। तो गाइज़ ये वाली थाली आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.